जय श्री कृष्णा। आइए आप सब जानेंगे वर्ष 2024 श्रावण मास शुक्ल पक्ष पुत्रदा एकादशी का व्रत कब धारण किया जा रहा है। तो जानेंगे व्रत के शुभ मुहूर्त के बारे में, पारण समय के बारे में, पारण कब और किस चीज़ से किया जाएगा, इस दिन क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, भगवान को किस वस्तु का खास करके इस दिन भोग लगाना चाहिए। तो आइए जानते हैं इन सबों के बारे में। आप सभी भक्तों को श्रावण मास शुक्ल पक्ष की पुत्रदा एकादशी की बहुत बहुत सारी शुभकामनाएं। आप सभी के जीवन में लक्ष्मी नारायण की कृपा से आप सभी को सभी प्रकार के सुख और समृद्धि की प्राप्ति हो। श्रावण मास शुक्ल पक्ष की एकादशी को पुत्रदा एकादशी, पवित्रता एकादशी नामों से भी जाना जाता है और इसे प्रदायनी एकादशी व्रत के नाम से भी जाना जाता है। पुत्रदा एकादशी का व्रत वर्ष में दो बार आता है, एक तो पौष मास की शुक्ल पक्ष में और दूसरा आता है श्रावण मास शुक्ल पक्ष में पुत्रदा एकादशी का व्रत धारण किया जाता है। जो भी भक्त सच्ची श्रद्धा के साथ, नियम और निष्ठा के साथ पुत्रदा एकादशी का व्रत करते हैं तो इस व्रत के प्रभाव से जो कि सभी प्रकार के पाप और ताप नष्ट हो जाते हैं तथा पुत्र इच्छुक भक्तों को पुत्र रत्न की प्राप्ति होती है। यह संतान प्रदायनी व्रत है। इस दिन विशेष प्रकार से भगवान विष्णु, माता लक्ष्मी का और साथ में जो कि ब्रह्मा विष्णु महेश का भी पूजन करना चाहिए। इससे भगवान विष्णु अपने भक्तों पर अति प्रसन्न होते हैं और इस व्रत को करने वाले को संतान सुख, संतान वैभव एवं समाज में सम्मान की प्राप्ति होती है। तो आइए जानते हैं श्रावण मास शुक्ल पक्ष पुत्रदा एकादशी व्रत के शुभ मुहूर्त के बारे में। पंचांग के अनुसार इस साल एकादशी की तिथि 15 अगस्त की सुबह दस बजकर छब्बीस मिनट पर शुरू हो रही है और इसका समापन 16 अगस्त की सुबह नौ बजकर उनतालीस मिनट पर हो जाएगा। ऐसे में एकादशी व्रत इस बार 16 अगस्त शुक्रवार के दिन रखा जाएगा। अब बात करते हैं व्रत के पारायण की। व्रत पारायण का समय 17 अगस्त की सुबह पाँच बजकर इक्यावन मिनट से लेकर के आठ बजकर पाँच मिनट के बीच में कर लेना है। पुत्रदा एकादशी की पूजा का शुभ मुहूर्त सुबह के समय माना जा रहा है। इस दिन सुबह नौ बजकर उनतालीस मिनट पर भद्रा काल का योग है और कहा जाता है कि इस योग में पूजा करने पर भगवान विष्णु का विशेष आशीर्वाद प्राप्त होता है। इस दिन प्रीति योग भी बन रहा है। इस योग का निर्माण दोपहर एक बजकर बारह मिनट पर होगा।
प्रिय भक्तों, अब बात करते हैं पुत्रदा एकादशी के महत्व की। पुत्रदा एकादशी का व्रत करने से आपको अच्छे पुण्य की प्राप्ति होती है और साथ ही आपको मृत्यु उपरांत वैकुंठ लोक की प्राप्ति होती है। कहते हैं इस व्रत को करने से आपका घर धन धान से भर जाता है। इस एकादशी का व्रत करने से आपको नारायण के साथ साथ माँ लक्ष्मी की भी विशेष कृपा प्राप्त होती है। इस व्रत के पुण्य प्रताप से राजा महीजीत महिष्मती को पुत्र रत्न की प्राप्ति हुई थी, इसलिए इस एकादशी का नाम पुत्रदा एकादशी है। इस व्रत के प्रभाव से आपकी खाली झोली भी भर जाती है। इस तिथि पर वैष्णव समाज के लोग भी भगवान विष्णु की पूजा पूरे विधि विधान के साथ करते हैं। पुत्रदा एकादशी के दिन सुबह जल्दी उठकर स्नान कर लें और घर के मंदिर को गंगा जल छिड़क कर पवित्र कर लें। उसके बाद भगवान विष्णु और माँ लक्ष्मी की लकड़ी की चौकी पर पीला कपड़ा बिछा करके उन पर स्थापित करें। उसके बाद गंगा जल से उनका अभिषेक करें और पुष्प के साथ तुलसी दल अर्पित करें। अगर आपको व्रत रखना हो है तो व्रत करने का संकल्प लें और यदि नहीं रखना है तो पूजा करने के बाद आहार ग्रहण कर सकते हैं। पूजा के बाद आरती करें और भगवान विष्णु को पंचामृत का भोग अवश्य लगाएं। भगवान के भोग में तुलसी का पत्ता जरूर शामिल करें। तुलसी बिना भगवान विष्णु को भोग ग्रहण नहीं करते हैं।